नमस्कार दोस्तों आज हम बात करेंगे lifetime free credit card के बारे में और ये जो topic है ना इसके बारे में सब जानना चाहते है क्योंकि सब को credit card चाहिए उसके benefits भी चाहिए लेकिन भाईया पैसा नहीं देना एक रुपया भी ना joining fees देनी है ना annual fees देनी है तो lifetime free 10 credit card के बारे में बताने वाल सबसे पहले card की बात करते हैं जो बिलकुल beginner बंदा है मतलब उसने कभी card यूज नहीं किया और उसके card अप्रूव भी नहीं हो रहे तो वो यहां पे एक card ले सकता है जिसमें ना तो को joining fees है और ना ही annual fees है इस card का नाम है one card और यह one card है यह metal में आता है तो यह काफी अच्छा करोगे तो आपको एक reward point मिलता है और उसकी अगर value देखें तो मात्र 10 पैसा है यानि कि 0.10 रुपीज 10 पैसे के बराबर एक reward point है अला कि यह कहते हैं कि हम आपको 5X reward point देते हैं टू गेटेगरीज में जो top 2 केटेगरीज है उसमें देते हैं जो currency markup लगता है वो इसमें 1% ल आप FD कराके भी इस card को ले सकते हैं तो अगर आपको पहला कोई credit card चाहिए जिसमें ज्यादा benefit ने जाए बस credit card होना चाहे हमारे पास तो आप one card की तरफ जा सकते हैं otherwise और भी lifetime free credit card मिल जाएंगे आपको बहुत अच्छा-च्छा offer के साथ जो आपको आगे वीडियो में पता चाहे जाएंगे इसके बाद जो दूसरा card है यह भी आपको easily तो नहीं मिलेगा पर हां मिल जाएगा और यह है भाई साब AU Small Finance Bank की तरफ से और इसका नाम है AU Small Finance Bank lit credit card अब यह जो credit card है actual में इसमें कई तरह से आप customize कर सकते हैं यह एक ऐसा card है जिसमें चाहे जैसे आप customize कर सकते बलके तो यह कहते हैं कि इंडिया का पहला customizable credit card है लेकिन अगर इसको normal way में आप लेंगे तो फिर आपको lifetime free मिलेगा बट अगेन अगर यह lifetime free आप लेते हैं तो आपको कुछ खास reward point देखने को नहीं मिलते हैं आप 100 रुपए spend करते हो आपको एक reward point देखने को मिलते हैं लेकि इसके बाद एक और credit card है जो है ICICI का platinum card अब यह जो ICIC का platinum chip card है यह भी काफी ठीक है फ्री में मिल जाता है को जोइनिंग फीस को एनवल फीस नहीं है इसमें हलाकि ICIC का और भी अच्छा card है फ्री वाला वह भी बताऊंगा आगे वीडियो में लेकिन अगर ICIC के platinum credit card के बात कर करेंगे तो आपको दो reward point देखने को मिलेंगे और अगर कोई bill pay अगेरा करेंगे Amazon के app के थुरूप और वहां पे straight card से payment करते हैं तो आपको एक reward point देखने को मिल जाएगा तो बस इतने reward मिलते इसमें कुछ खास नहीं मिलते यह वो तीन card जो आपको इजीली मिलतो जाते है ल Amazon के साथ ICI Amazon Pay credit card यह credit card मेरी opinion से काफी बढ़िया है और यह भी भाई साब कोई joining fees नहीं है कोई animal fees नहीं है बिल्कुल free है अगर आप Amazon से swapping ज्यादा करते तो बहुत बढ़िया card है अगर आप prime member है इस card को use करके spend करते हैं तो यहां पे आपको जो cashback देखने को मिलेगा वो मिले अगर आप कोई भी utility बिलका payment करते हैं Amazon Pay की जो app है उसके थुरूर इस card से payment करते हैं तो आपको 2% का cashback देखने को मिल जाएगा और अधर आप कहीं भी इसे use करते हैं तो भी आपको 1% का cashback देखने को मिल जाएगा तो मेरे इसाब से free में यह card ICIC की तरफ से काफी बढ़िया ह आप जिन card के बारे में बताने वाला हूँ यह card काफी popular है और यह जो provide करता है यह bank है IDFC First Bank IDFC First Bank के mostly जितने भी credit card है वो lifetime free रहते हैं और अच्छे offer के साथ आते हैं कुछ credit card में आपको बता रहा हूँ पहला जो credit card है वो है IDFC First का millennia या फिर आप classic भी ले सकते हैं दोनों almost same है य जब आप 500 रुपए spend करेंगे online तो आपको 6 reward point मिलेंगे और अगर आप offline 500 रुपए spend करेंगे तो आपको 3 reward point मिलेंगे एक reward point के अगर value देखी जाए तो वो 25 पैसे है और अगर आप railway के lounge access करना चाहते हैं और यह card use करेंगे तो आपको 4 railway lounge access मिलेंगे वो भी per quarter इसके अलावा अगर मान लीजे आप अपने birthday पे कोई spending करते हैं कोई खर्चा करते हैं तो यहाँ पे आपको जो reward point है वो 10x हो जाएंगे 10 reward point मिलेंगे या फिर आप एक महिने में 20,000 से जादा spend कर देते हैं तो भी आपके जो reward point है वो 10x हो जाएंगे तो यह इसकी सबसेची खास बात है इस इसके साथ एक बहुत बढ़िया feature और मिलता है और वो मिलता है road side assistance का हाला कि यह feature आपको लग रहा होगा क्या है लेकिन भाई साफ जब इसकी जरौत पड़ती है तो यह बहुत काम का feature है तो आप कोई साभी card यूज कर रहे है IDFC first millennia या classic दोनों में आपको road side assistance भी मिलता है अ यहां पर आपको 125 रुपए spend करने पर online 6 reward point मिल जाएंगे पहले वाले पर कितने मिल लेते मिलतों चाही रहते हैं कि 500 spend करेंगे तो आपको 6 reward point मिलेंगे online और अगर आप offline 125 रुपए spend करेंगे तो आपको 3 reward point देखने को मिलेंगे अगर माल लीजिए आप अपने birthday पर कोई spend करत अगर आप railway lounge access करना चाहते तो quarterly आपको 4 railway lounge access मिलेंगे और आपको यहां पर अगर airport lounge चाहिए तो वह भी आपको 4 domestic airport lounge access करने को मिल जाएंगे इसके लावा road site assistance आपको यहां भी देखने को मिलेगा इसके साथ एक plus feature और है कि अगर आप माल लीजिए movies वगेरा देखते है और movie book क करते है ticket तो आप महीने में आपको दो movie ticket free मिल जाएंगे लेकिन उसकी जो maximum limit होगी और 200 रुपे होगी यानि कि एक फिल्म की जो टिकेट है और 200 रुपे तक दो बार आप अवेल कर सकते है इस credit card के मात्यम से इसके अलावा तीसरा credit card है यह मेरा भी favorite credit card है और यह भी IDFC की करेंगे online तो आपको भई 6 reward point मिलेंगे offline करेंगे आप 3 reward point मिलेंगे इसके अलावा यहां पे quarterly आपको 4 railway lounge access मिल जाएंगे इसके लावा domestic airport lounge access भी quarterly 4 मिल जाएंगे और international अगर आप airport lounge access करेंगे तो वह भी आपको quarterly 4 मिल जाएंगे तो यहां पे भईया lounge access का काफी बढ़िया benefit है और अगर birthday पर spend करते तो पर 100 रुपीज आपको यहां पर reward point 10 मिलेंगे यानि 10x हो जाएंगे और अगर आप एक महिने में 30,000 रुपे से जादा कि spending कर देते तो भी आपको 10 reward point मिलेंगे यानि कि वह reward point आपके 10x हो जाएंगे movie ticket की जहां तक बात है तो आपको यहां भी मन्त म से यह भी आपको यहां पर मिल जाएगा और एक कमाल का feature और मिलता है कि आपको यहां पर airport पर इसपा एकसेस करने का option मिलेगा आप इसपा भी एकसेस कर सकते हैं और वो भी आपको 4 quarterly मिलेंगे तो यह सबसे बड़ा इसका benefit है और यह credit card काफी बढ़िया है और यह भी lifetime free में मि मिलते हैं इसमें खास बात यह है कि यह lifetime free card तो है ही साथ में जो reward point आपको मिलते हैं उनको आप convert कर सकते हैं hotel points के अंदर या फिर air miles के अंदर या ETC बहुत सारे इसमें आपको convert करने के option मिलते हैं तो यह इसकी सबसे अच्छी बात है अगर आप इस card को use करके एक साल के अंदर चार लाख रुपे से ज़्यादा spend कर देते हैं तो आपको 5X reward point देखने को मिलते हैं लेकिन जो maximum आप reward ले सकते हैं एक साल के अंदर वो 15,000 रुपे की limit है यानि 15,000 रुपे से ज़्यादा के reward आप नहीं ले सकते हैं तो यह card भी काफी अच्छा है लेकिन यह कुछ-कुछ location पर मिलता है हर location पर नहीं है तो आप जिस भी location में रहते हैं आप अपना pin code डालके website पर से check कर सकते हैं अगर यह मिल जाता है फ्री में तो आप इसे ले सकते हैं अगला जो credit card है यह आता है वाई साब PNB bank की तरफ से अब इस bank के वारह में तो सब लोग जानते ही है इस टाइ कोई भी joining fees या annual fees नहीं लगेगी और जब इसे आप first बार यूज करोगे तो first use पर भी आपको 300 plus reward point मिल जाएंगे इसके लावा कोई भी आप बिल वगेरा का payment करते हैं या फिर कोई hotel वगेरा restaurant वगेरा में जाके payment करते हैं तो वहाँ पे भी कुछ exclusive cashback आपको देखने को मिल ज लोग तो आपको यह offer मिलेगा वह different time पर अलग-अलग offer मिलते हैं लेकि 300 प्लस ऐसे merchant है जहां पर इस card से payment करने पर आपको offer देखने को मिलते हैं और यहां पर आपको डॉमेस्टिक एयरपोर्ट लाउंज एकसे से वह भी मिल जाता है तो यह card भी बहुत अच्छा है लेकिन P sign signature lease and credit card यह भी lifetime free है इसमें भी आपको कोई दिक्कत नहीं है reward point के अगर बात करतो यहां पे कुछ condition है कि अगर आप weekday के अंदर इस पे spend करते तो आप 100 रुपए spend करेंगे आपको एक reward point देखने को मिलेगा वही weekend के अंदर आप करेंगे तो आपको 100 रुपए spend पे 2 reward point देखने को मिलेंगे वहीं अगर एक साल के अंदर आप 6,000 रुपए spend कर देते तो आपको 4000 reward point मिल जाएंगे तो यह card भी काफी easily मिल जाता है आप इसको भी ले सकते हैं तो यह वो 10 card है जो lifetime free रहते हैं एक और card में यहां पे bonus के रूप में आपको बताना चाहता हूँ वो है access my zone credit card इस इसमें भी काफी अच्छे offer आपको मिलते हैं लेकिन इसकी condition यह है कि इसकी जो जॉइनिंग fees है वो 500 रुपए annual भी 500 रुपए लेकिन कभी कभी यह lifetime free भी मिलता है अलग-अलग offer इस पर आते रहते हैं तो जब आपको यह लेना है तब आप चेक करें कि यह आपको joining fees के साथ म मिल रहा है या फिर lifetime free मिल रहा है बट हाँ यह credit card भी no doubt बहुत popular है और बहुत अच्छा है अब आप मुझे बताए इन सब में से आपको कौन सा lifetime free credit card अच्छा लगता है या कौन-कौन से lifetime free credit card आप already use करते वो सब कमेंट में लिखके बता ही अगर वीडियो पसंद आई तो वी है